नमस्कार आज मैं आप लोगों के बीच में बहुत ही जबरजस्त अलक्टानिक कार को लेकर आया हूँ जिसका नाम है टाटा कर्व अलक्टानिक वहिकल जिहां 585 किलोमेटर की रिंज मात्र 15 मिनिट के चार्ज में आपको मिलेगा तो चलिए ये तो हुआ छोटा सा टाटा कर् करेंगे परफॉर्मिंस के बारे में दूसरे नमबर पे हम बात करेंगे कार से कार होगी चार्ज तीसरे नमबर पे हम बात करेंगे इसके फिचर्स के बारे में चौथे नमबर पे हम बात करेंगे खास सिप्टी के बारे में पांचमे नमबर पे हम बात करेंगे पैदाल या 55 kWh और 45 kWh की दो बैटरी पैट मिलता है कमपनी इसके साथ फास चार्जिंग का भी विकल्ब दे रही है कमपनी का दावा है कि 1.2C चार्जिंग टेक्निलोजी की मदद इस कार को महज 15 मिनिट में इतना चार्ज किया जा सकता है कि ये कार आपको 150 कीमी की रेंज देगी इसकी बैटरी को 70 kWh के चार्जर से महज 40 मिनिट में ही 10 से लेकर 80% तक चार्ज किया जा सकता है खूल चार्ज में ये कार 585 कीमी तक का ड्रावरी रेंज देती है टाटा मोटर साफ साफ कह दिया है कि कर्व एवी को कई एडवांस फिचर के साथ लेस किया गया है इसमें कमपनी न रावा है कि ये SUV महज 8.6 सेकंड में ही 0 से लेकर 100 कीमी घंटा की रपतार पकड़ने में सक्षम है अब हम दूसरे नंबर के बारे में आपको बताने वाले हैं कि कार से कार होगी चार्ज कैसे चलिए जानते हैं टाटा कर्व में कमपनी ने अपने नक्सोन के ही तर्ज पर वेकल्स टू वेकल्स और वेकल्स टू लोड फंक्शन भी दिया गया है सिस्टम की मदश से आप इलक्टानिक कार दूसरी इलक्टानिक कार को भी चार्ज कर सकते हैं वहीं वी टू यल की मदश से आप अपनी कार से इलक्टानिक अपलाई सेज को पावर दे सकते हैं ये कार आर्केड एवी टेकनोलोजी से लेस है इसके अलामक कमपनी टाटा एवी ओर्जिनल को भी लॉंच किया है जिसके माध्यम से ग्राहक कमपनी के आफीसियल एक्सेसरीज खरी सकते हैं तीसरे नमबर पे हम बात करेंगे फीचर्स के बारे में पावर एडजेस्टेबर ड्राइवर सेट, प्रीमियम लेदरेट वेंटिलेटेड सेट, रिकलाइन फंक्सन के साथ सेकेंड रोर सेट कस्टमाईजेशन सिस्टम के साथ केविन मुड लाइटिंग 26 सेमी का डिजिटल कॉक्पिट जो मल्टी डायल व्यू के साथ आता है इसमें ब्लाइंड, स्पार्ट, मॉनिटरिंग, साइड इसमें आर्केट एवी की भी सुविदा दी गई है जो 20 से ज्यादा ओटेटी प्लेटफार्म और आयप को सपोर्ट करते हैं आयविंग को मनरंजन बनाने के लिए टाटा ने इसमें जेबील के 9 स्पीकर को सामिल किया है इसके अलामा इस यस यूवी को मल्टीपल वाइस कंबांड सीस्टम से भी लेस किया गया है जो भारत की कई छेत्री भासाओं में कंबांड लेता है जिसमें हिंदी, मराथी, तमिल, तेलगू और बंगाली सामिल है कर्व एडवांस तुपीरिये डिश्टल फोर स्पोक श्टेरिंग विल्स के साथ आता है इसमें पैडल सिप्टर्स पावर्ड टेलगेट वारलेज चार्जर को भी सामिल किया गया है चोथे नंबर पे हम बात करेंगे सेप्टी के वारे में टाटा ने अपने अन्य मॉडलों के ही तरह इस यस यूवी को भी सेप बनाने की पूरी कोशिस की है इसमें लेबल टू एडवांड ड्राविंग असिस्ट सिस्टम दिया गया है इसके अलामा शिक्स एयर बैग बताओर स्टेंडर्स थ्री पॉइंट इल आर सीट बेल्ट सीट बेल्ट एक प्रिंटेशनर चाहिल्ड सीट थ्री सिस्टी डिग्री स्राउंड ब्यू कैमरा फ् से संदुफू जैसे दुर्गम पहाड़ी इलाकों में टेस्ट किया गया है जो तक्रीबन 11,930 फीट उंचा है अब आईए हम पांचमें नंबर पे बात करेंगे कि पैदल यात्रियों के लिए क्या-क्या सिप्ति दिया गया है इसके बारे हम जानेंगे अगर आप रोड प इसम की आवाज उत्पन नहीं होती ऐसी स्थिति में इलेक्ट्रिक कारे सड़क पर चलने वाले अन पैदल यात्रियों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है इसके लिए टाटा मोटर्स ने अपनी कर्व एवी में नई अपुस्टिक विकल्स अलट सिस्टम दिया है जो कार स्ल नंबर पर हम बात करेंगे टाटा कर एवी की कीमत कितनी है आकार्सक लुक और दमदार पावर ट्रेंस से लाइस इस यूवी की सुरुवाती कीमत है सत्रह लाख उन्चास हजार रुपए तो इसी तरह की एलक्टानिक वहिकल्स की जानकारी प्राप्त करने के लिए इस चैन